ये है एक water level controller valve. ये कहाँ पे यूज होता है? देखिए, आपका जो Supply water tank है वहां पे अगर पानी ओवरफ्लो हो रहा है तो वहां पे आप इसको यूज कर सकते हो। ये क्या काम में आता है? आपको बार-बार टैंक का जो टैप है, Supply टैप है, उसको बंद करना नहीं पड़ेगा। आपका जो पानी है वो ओवरफ्लो नहीं होगा, ऑटोमेटिकली ये उसको शट ऑफ कर लेगा। पहले इस जगह पे बॉल कॉक को यूज किया जाता है और अभी मॉडर्न जो टेक्निक है उसमें ये वाला वाटर लेवल कंट्रोलर को यूज किया जाता है। चलिए आपको दिखा देते हैं कि इसके अंदर हमें क्या मिलता है। और ये थ्री फोर्थ साइज का है और ये एक हाफ इंच साइज का भी आता है। और इसमें एक तो आपका साइड इनलेट आता है और एक अपर इनलेट आता है। और इसमें एक आपका आता है आउटसाइड इंस्टॉलेशन के लिए, एक आता है इनसाइड इंस्टॉलेशन के लिए। तो आपको पहले जानना पड़ेगा कि आपको टैंक के बाहर इंस्टॉल करना है या टैंक के अंदर इंस्टॉल करना है, दोनों अलग होता है। तो चलिए इसके अंदर हमें क्या मिलता है हम आपको दिखा देते हैं। तो इसके अंदर हमें ये वाला जो मेन मशीन है ये मिल जाता है, आपको दिखाते हैं। देखिए, मैं आपको बहुत पास से दिखाने की कोशिश करूंगा और इसके अंदर भी आप देख सकते हो। और यहाँ तो ये जो है इसका ऊपर से पानी अंदर जाएगा और यहाँ से पानी बाहर निकलेगा और यहाँ पे इसको आपको इंस्टॉल करना है। देखिए ऐसे आप इसको यहाँ पे इंस्टॉल कर सकते हो। और दोस्तों इसके साथ आपको एक टेप मिल जाता है इसको यहाँ पे पेंच लगा के इंस्टॉल करने के लिए, और एक प्रोडक्ट मैनुअल मिल जाता है, इसको कैसे इंस्टॉल करना है सारा चीज आपको इसी बॉक्स के अंदर मिल जाता है। इसका प्राइस लगभग साढ़े तीन सौ रुपये के आसपास है और, अ, डिलीवरी चार्ज इसका अलग से होता है सिक्सटी फाइव रुपीज़। अमेजन पे ये इजीली अवेलेबल है, तो वहां से आप आसानी से इसको खरीद सकते हो। अब ये कहा जा रहा है कि जो ट्रेडिशनल बॉल कॉक है उसको ये रिप्लेस करता है और ये अच्छा है, रास्ट नहीं पड़ता है। बहुत सारे रिव्यूज आपको यूट्यूब में मिल जाएगा जहां पे बोला गया है कि ये वाला सबसे अच्छा है। अब इसमें कौन सा टेक्नोलॉजी यूज किया गया है मैं आपको बताता हूं। यहां से पानी इनलेट होके नीचे भीतर जाएगा और यहां से पानी आपका बाहर आएगा। अब पानी जब यहां से ऊपर की तरफ आएगा, यहां पे नीचे एक प्लास्टिक जैसा वैक्यूम है, वो ऊपर जाके ये वाला छेद को बंद कर देता है, तो पानी और बाहर नहीं निकलता है और इसी टेक्नोलॉजी में ये काम करता है। अब ये ट्रेडिशनल बॉल कॉक से अच्छा है कि नहीं? दोस्तों ये एकदम बेकार चीज़ है। मैंने इसको इंस्टॉल करवाया था लेकिन ये कोई भी काम में नहीं आया। ये ट्रेडिशन, फिर मुझे वहाँ पे ट्रेडिशनल बॉल कॉक ही लगाना पड़ा और वो काम कर रहा है। इसमें क्या होता है, ये जब पानी इसके अंदर जाता है, अगर पानी का प्रेशर ठीक नहीं है तो और Supply का प्रेशर ज़्यादा है तो ये क्या करेगा, ये बंद नहीं होगा और यहाँ से पानी गिरता ही रहेगा धीरे धीरे और आपका टैंक ओवरफ्लो हो जाएगा। छोटे टैंक के लिए अच्छा है या जहाँ पे वाटर प्रेशर कम है वहाँ पे आप इस चीज़ को इंस्टॉल कर सकते हो। लेकिन फिर भी क्या होता है, ये कभी अंदर फंस जाता है तो वहाँ पे ही अटक जाएगा, फिर आपको खोल के इसको फिर से इंस्टॉल करना पड़ेगा। तो ये एक झमेला का काम है।
ट्रेडिशनल जो बॉल कॉक होता है वो आप जब इंस्टॉल करोगे तब आप उसको चेक कर सकते हो, लेकिन ये नॉर्मली चेक भी नहीं होता है, क्योंकि अगर आप बकेट वाला पानी से इसको प्रेशर देके बंद करोगे तो उसमें उसका प्रेशर ज़्यादा नहीं रहता है। अब दोस्तों खर्चे की बात करें तो खर्चा लगभग इसमें और बॉल कॉक में सेम ही है इंस्टॉलेशन का और इसका प्राइस वगैरह। तो मुझे लगता है ये खरीदना ठीक नहीं होगा और जो सारे रिव्यू इसका दिया हुआ है सारे ही गलत है। तो आप ट्राई ज़रूर कर सकते हो, वो आपके ऊपर है, लेकिन मैं आपको ये बताना चाहता हूँ कि ये वाला चीज़ ठीक नहीं है। तो दोस्तों वीडियो आपको कैसा लगा कमेंट करके जरूर बताइएगा। वीडियो अगर अच्छा लगा तो वीडियो को एक लाइक जरूर कर दीजिए और अगर हमारे चैनल पे आप नए आए हो तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को जरूर प्रेस कर दीजिएगा। मिलते हैं ऐसे ही किसी नए वीडियो के साथ।